तो यहाँ पे पहला फार्मूला है दो बिंदु x one comma y one व x two comma y two के बीच की दूरी। यानी हमें दो बिंदु दिया गया है जो कि पी क्यू है और पी बिंदु का निर्देशांक है एक्स वन वाई वन और क्यू बिंदु का निर्देशांक है x two comma y two दिया गया है। तो इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी यानी पी क्यू के बीच की दूरी क्या होगी स्टूडेंट? तो यहाँ से पी क्यू के बीच की दूरी हो जाएगी पी क्यू बराबर अंडर रूट में x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर हो जाएगा। इसको चाहे तो आप x one minus x two भी कर सकते हैं, आगे पीछे इसको कर सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल।